हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learntechnical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों office of the deputy commissioner की तरफ से। Solan District की ये रिक्रूटमेंट है, हिमाचल प्रदेश की रिक्रूटमेंट है। अगर आप एलिजिबल होते हैं तो ज़रूर आवेदन कीजिएगा इस रिक्रूटमेंट के लिए। टेंथ पास है, ट्वेल्थ पास है, आपने एट्थ करी हुई है, आपके लिए रिक्रूटमेंट है। जो लोग कम पढ़े लिखे हैं उनके लिए रिक्रूटमेंट है। आप पीएन की पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं, Part Time Worker की पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा चौकीदार की रिक्रूटमेंट है। तो जो लोग कम पढ़े लिखे हैं, जिन्होंने एट्थ पास करी है, टेंथ करी है या ट्वेल्थ करी है, वो लोग इसमें पार्टिसिपेट करना चाहे तो कर सकते हैं। बाकी डिटेल में हम लोग बात करेंगे इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, सिलेक्शन प्रोसेस की, कौन कौन एलिजिबल है, कैसे अप्लाई करना है, सभी चीज़ों के बारे में। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। तीस छः दो हज़ार इक्कीस दोस्तों जो है वो लास्ट डेट रखी गई है। इससे पहले पहले आपको इसके लिए ऑनलाइन मोड से आवेदन करना पड़ेगा। छोटा सा क्राइटेरिया है वो शुरुआत में ही जो है वो बता देता हूँ, ताकि जो लोग वीडियो को छोड़ के जाना चाहते हैं वो जा सकें। ये रिक्रूटमेंट दोस्तों हिमाचल प्रदेश जो है वो स्टेट की रिक्रूटमेंट है। अगर आप हिमाचल प्रदेश में पैदा हुए हैं, आपके पास प्रूफ है कि आप हिमाचल प्रदेश से हैं, तो आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कहीं भी जो है वो रहते हैं, आपने अगर स्कूलिंग जो है वो हिमाचल प्रदेश से करी है, चाहे आपका जन्म कहीं भी हुआ है, अगर आपने स्कूलिंग अपनी जो है वो हिमाचल प्रदेश के किसी स्कूल में करी हुई है तो भी आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप पैदा ही हिमाचल में हुए हैं तो फिर आपने कहीं भी करी हुई है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो बेसिकली ये रिक्रूटमेंट जो है वो हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट के लिए है। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं Driver की पोस्ट के लिए। यहाँ पे वैकेंसी जो है वो मात्र दो हैं। अगर बात करें यहाँ पे सैलरी की तो डेली बेसिस पे आपको थ्री हंड्रेड सिक्सटी वन रुपीज़ जो है यहाँ पे लिखे गए हैं। लेकिन अगर अलाउंस डाले जाते हैं या दूसरी चीज़ें डाली जाती हैं तो सैलरी थोड़ी बढ़ सकती है। उसके अलावा अगर आपने मैट्रिकुलेशन कर रखा है, साथ में जो है आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है हैवी व्हीकल चलाने का, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको हिमाचल प्रदेश के कल्चर की नॉलेज है तो यहाँ पे थोड़ा सा वेटेज आपका बढ़ जाता है। अठारह से लेके जो है वो फोर्टी फाइव ईयर तक एज का क्राइटेरिया रखा गया। अगर आपकी एज अठारह से कम है तो आप एलिजिबल नहीं हैं। अगर 45 ईयर से ज़्यादा है तो भी आप एलिजिबल नहीं हैं। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है दोस्तों पीएन की पोस्ट के लिए, जिसमें कि फोर्टीन वैकेंसीज हैं टोटल। और यहाँ पे अगर आपने मैट्रिकुलेशन कर रखी है किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, स्कूल से, जो कि हिमाचल प्रदेश से है, या आप पैदा ही हिमाचल प्रदेश से हुए हैं, तो आप एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे भी एज का क्राइटेरिया सेम रहेगा, अठारह से लेके 45 ईयर तक अगर आपकी एज है आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा चौकीदार की रिक्रूटमेंट है, जिसमें कि एक ही वैकेंसी है, जिसमें कि आपको 300 पर डे जो है वो मिल जाएगा, यानी कि 9 से 10,000 तक आपको सैलरी सिर्फ जो है वो मिलेगी। अठारह से लेके 45 ईयर तक आपकी एज है, आप एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे मिडिल पास मांगा गया है, यानी कि अगर आपने एट्थ पास करी हुई है तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो है वो Part Time Worker की भी एक रिक्रूटमेंट है, जिसमें कि सबसे ज़्यादा वैकेंसीज है 24। अगर आपने मैट्रिकुलेशन कर रखा है, यानी कि आपने दसवीं पास की हुई है या आपने टेंथ करी हुई है, आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं इस पार्ट टाइम वर्कर की पोस्ट के लिए। उसके अलावा एज का क्राइटेरिया बिल्कुल सेम रहेगा, 18 साल मिनिमम और मैक्सिमम 45 ईयर रहेगा। बाकी एज रिलैक्सेशन ज़रूर मिलेगा, लेकिन हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे एक तरह से, तो वहाँ के लोगों को ही मिलने वाला है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बात करें मोड ऑफ सिलेक्शन की, तो सबसे पहले ड्राइविंग के लिए तो यहाँ पे रिटन टेस्ट लिया जाएगा, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे जिसमें ड्राइविंग स्किल के भी जो है आपके मार्क्स ऐड करे जाएंगे, तो ड्राइविंग का टेस्ट भी आपका होने वाला है। उसके अलावा बाकी जितनी भी पोस्ट हैं जिसमें पार्ट टाइम वर्कर की हो गई, पीएन की हो गई, चौकीदार की हो गई, आपका किसी भी तरह का एग्जाम नहीं लिया जाएगा। मेरिट बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। कितने मार्क्स आपने ऑब्टेन करे हैं अपनी क्वालिफिकेशन में, उसी के अकॉर्डिंग ये मेरिट लिस्ट निकालेंगे और लोगों को सिलेक्ट कर लिया जाएगा। तो एग्जाम नहीं होने वाला है बाकी जितनी भी पोस्ट है उनके लिए। उसके अलावा जो है दोस्तों बात करें Apply Online की, तो Apply Online के लिए उन्होंने लिंक दे दिया है और आपको वो लिंक हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो मिल जाएगा, वो आपको हमारी वेबसाइट पर ले जाएगा। वहाँ सारी जानकारी रीड करिए, इंपॉर्टेंट लिंक्स का वहाँ पे सेक्शन बना है, वहाँ पे क्लिक करके आप इजीली इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। उसके अलावा दोस्तों बात करें यहाँ पे एग्जामिनेशन फ़ीस की, तो अगर आप आते हैं जनरल कैटेगरी से, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आते हैं, थ्री सिक्सटी रुपीज़ आपको फ़ीस पे करनी पड़ेगी। उसके अलावा दोस्तों जनरल I R D P के लिए यहाँ पे पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए एक सौ बीस रुपये की फ़ीस का क्राइटेरिया रखा गया है। एस सी से हैं आप, हिमाचल प्रदेश से आते हैं, एस टी से हैं, ओ बी सी से हैं, आपको भी एक सौ बीस रुपये की फ़ीस पे करनी है। सिर्फ फीमेल कैंडिडेट और एक्स सर्विसमैन हैं जो हिमाचल प्रदेश स्टेट के, उनको फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं है, वो बिना फ़ीस के अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको इस पेज पे आना होगा, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको Apply Online पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आ जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करिए और उसके बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। ये देखिए नीचे लिखा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आप यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखिए चार पोस्ट आपको यहाँ पे सिलेक्ट करने को बोला जाएगा, आपको कोई एक सिलेक्ट करना पड़ेगा, आप एक के लिए आवेदन कर सकते हैं। जो भी पोस्ट आप सिलेक्ट करना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक करेंगे, फिर आप यहाँ पे आ जाएंगे। अभी मान लीजिए पीएन सेलेक्ट करा है तो ये फॉर्म खुल जाएगा, ये फॉर्म आपको फिल करना शुरू कर देना है। और उसके बाद दोस्तों जैसे ही फिल कर देंगे उसके बाद आप इसका प्रिंट आउट संभाल के रख लीजिएगा, बाकी आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। उसके बाद जो है आप देखिए क्या बनता है। अगर आपका मेरिट लिस्ट में नाम आता है, अगर आप जो है वो किसी पीएन की पोस्ट के लिए आवेदन करते हैं, पार्ट टाइम वर्कर के लिए आवेदन करते हैं, तो आपका जो है आपको पता चल जाएगा। बाकी वो अपनी वेबसाइट पर भी जो है ये जानकारी पब्लिश कर देंगे। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। Thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। अच्छी रिक्रूटमेंट है। अब जो लोग कम पढ़े लिखे हैं, एट्थ कर रखी है जिन्होंने, टेंथ कर रखी है, उनके पास जॉब नहीं है, तो अगर वो चाहते हैं कि वो जॉब पाना चाहते हैं Deputy Commissioner ऑफिस में, तो ये बढ़िया अपॉर्चुनिटी है उन लोगों के लिए। जैसे किसी और स्टेट की तरफ से भी ऐसी रिक्रूटमेंट्स आती हैं जो कम पढ़े लिखे लोगों के लिए, तो मैं ज़रूर आपके लिए लेके जाऊँगा। बाकी यहाँ पे ये जानकारी जो है आपको हमारी वेबसाइट पर भी मिल जाएगी, वेबसाइट को ज़रूर विजिट करिएगा, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। और आपके अगर वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। उसके साथ साथ आप हमें चाहें तो इंस्टाग्राम पे भी डीएम जो है वो कर सकते हैं। तो मिलेंगे दोस्तों ऐसी किसी नई जॉब अपडेट के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।